जय सच्चिदानंद। गुरुमुखों और प्रेमियों, हम सबके जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं और बहुत से लोगों का मानना है इस उथल पुथल का कारण नवग्रह है। जब हमारी कुंडली में कोई ग्रह कमज़ोर होता है तो उसका प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। आइए महात्मा जी से जानते हैं, क्या गुरुमुखों पर भी नवग्रह का प्रभाव पड़ता है? महात्मा जी जय सच्चिदानंद।
जय सच्चिदानंद।
महात्मा जी, आज हम आपसे ये जानना चाहते हैं, क्या नवग्रह का प्रभाव गुरुमुखों के जीवन पर पड़ता है?
पूरी सृष्टि में जड़ और चेतन जितने भी प्राणी हैं सबके जीवन पर नवग्रह का प्रभाव पड़ता है। पर अब दूसरी तरफ आपने बात की गुरुमुखों की। आप गुरुमुख किसको मानते हो?
जिन्होंने गुरु से अपना नाम लिया हो,
देखिए, दीक्षा लेने से, शब्द लेने से कोई भी आत्मा गुरुमुख नहीं बन सकती। गुरुमुख का मतलब जो गुरु का परम आज्ञाकारी हो, जो गुरु की आज्ञा में अपने जीवन का निर्वाह करता है। और इससे भी गहराई में जाएं तो जिसको ज्ञान ही नहीं कि मेरे सदगुरु के सिवा भी कोई देव है, कोई भगवान है या कोई और भी शक्ति है, कि गुरु महिमा का आश्रय करते हैं तो नित्य प्रति हम गायन करते हैं कि यही विधि गुरु की शरण होए और करे निरंतर सेव, गुरु सम जाने और नहीं त्रिभुवन में कोई देव। कि जिसने किसी देवता को अपने सदगुरु के समान जाना ही नहीं, जिसको ज्ञान ही नहीं है, वो गुरुमुख।
जिसका मन हर समय गुरु में लगा रहे।
बिल्कुल। और जिसके जीवन का लक्ष्य कि येन केन प्रकारेण मुझे अपने सदगुरुदेव भगवान की प्रसन्नता को प्राप्त करना है, तो ऐसा जो जीव है उसके जीवन पे नवग्रह तो दूर, किसी भी शक्ति का कोई प्रभाव नहीं हो सकता। और जिसको ऐसा ज्ञान है कि मेरे गुरुदेव के सिवा भी और शक्तियां हैं और ग्रह हैं, जिसको ऐसा ज्ञान है तो यकीनन उसके जीवन पर तो नवग्रह का प्रभाव अवश्य पड़ेगा।
पड़ेगा।
सोच का फर्क है कि देखिए, जो जीव गुरु की आज्ञा में अपने जीवन का निर्वाह करता है, महापुरुष बोलते कि दुख आता है उस पर, क्योंकि जब आप एक स्कूल में जाते हैं और पढ़ाई करते हैं तो आपकी परीक्षा होती है, परीक्षा को पास करके आप अगली कक्षा में जाते हैं। तो उसी प्रकार से हम श्री गुरु महाराज जी के स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं, तो पढ़ाई कर रहे हैं तो परीक्षा भी होगी। अब वो परीक्षा के लिए आपके जीवन में दुख आएगा और फिर आपके सदगुरु ये चेक करते हैं कि इसका कितना विश्वास है मुझ पर। और मेजॉरिटी हम में से क्या करती है, अपनी जन्म कुंडली को उठाती है और इधर उधर भटकना शुरू कर देती है।
क्योंकि महात्मा जी साधारण मनुष्य तो दुख आने से विचलित हो जाता है,
तो हम बात कर रहे हैं गुरुमुख की, साधारण मनुष्य की तो ये बात नहीं हो रही।
गुरुमुख मनुष्य की बात नहीं हो रही। ये फर्क आ गया कि साधारण मनुष्य और गुरुमुखों में क्या फर्क है,
यस, ये अंतर है कि जो गुरुमुख होगा, बोलते कि गुरु राई जितना, आपका विश्वास पहाड़ जितना।
ये अंतर है।
और अभी उल्टा हो गया कि सदगुरुदेव भगवान तो हैं पहाड़ जितने और मेरा विश्वास है राई जितना, कि जरा सा कष्ट आया और मैं विचलित हो गया।
राइट।
कि जो आत्मा अपने सदगुरु पर भरोसा करके उनके सेवा Simran में, उनकी Shree Arti pooja में, उनके सत्संग में अपने समय को सार्थक करती है, और कहते हैं उसके ऊपर दुख आता है और आके निकल भी जाता है और उस जीव को पता भी नहीं चलता। किसी ने किसी से पूछा कि हम परमात्मा को याद करते हैं तो क्या प्रभु दुख दूर कर देते हैं? तो संतों ने बोला कि प्रभु दुख दूर नहीं करते। तो कहते दुख कौन दूर करता है? कहते प्रभु का नाम।
नो।
तो श्री गुरु महाराज जी ने जो हमें नाम दिया, उस नाम से सब कुछ हो सकता है।
या ये भी कह सकते हैं कि वो नाम लेने से दुख छोटा हो जाता है
हाँ बिल्कुल बिल्कुल कह सकते हैं। छोटा क्या, आपको एहसास ही नहीं होता
कि ये दुख है।
कि ये दुख है। जो श्री गुरु महाराज जी का दिया हुआ शब्द ब्रह्म है, वो हमारी आत्मिक शक्ति को इतना बढ़ा देता है कि आपको दुख लगता ही नहीं दुख है। कई बार लोग बोलते हैं ना कि देखो कितना दुख है उस पे, पर उसको देखो तो बिल्कुल खिला हुआ चेहरा, महसूस ही नहीं होता कि इस आत्मा को इतना कष्ट है। तो वो कहां से शक्ति मिली? श्री गुरु महाराज जी के नाम से।
तो इस बात से तो स्पष्ट हो जाता है कि दुख सिर्फ संसारिक जो मनुष्य है उनके लिए है,
उनके लिए है। अब बात ये आती है कि हम गुरुमुख हैं या नहीं, इसकी चेकिंग तो यहीं से हो जाती है कि हम कितना श्री आज्ञा को इंपॉर्टेंस देते हैं, कितना अपने गुरुदेव के सानिध्य में बिताते हैं और कितना समय संसार को समर्पित करते हैं। तो गुरुमुख जो है उसका तो एक एक श्वास अपने गुरुदेव के लिए है, उसके पास में और कोई काम नहीं है, उसका संसार से कोई रिश्ता नहीं है। और जिस इंसान के मन में अभी ये भाव है कि मैं संसार को भी राजी कर लूं और मेरा परमार्थ भी सिद्ध हो जाए, तो दो काम नहीं हो सकते।
फिर तो जो गुरु का करे Simran, फिर दुख का है को होए।
बिल्कुल। तो जो आत्मा गुरुमुख होगी उसके जीवन पे नवग्रहों का, किसी भी शक्ति का कोई प्रभाव नहीं हो सकता, क्योंकि सदगुरु उसके रक्षक हैं। कि सदगुरु उसके रक्षक हैं। हर समय जो गुरुदेव हैं वो अपने शिष्य की लोक में भी और परलोक में भी रक्षा करते हैं, तो उस आत्मा पे कोई प्रभाव नहीं पड़ सकता।
रक्षा कर,
हाँ, बाकी संसारी जीवों पे प्रभाव होता है।
ये प्रभाव डालते हैं।
अगर आप गुरुमुख हैं तो आपके जीवन पे, मतलब शब्द वाले गुरुमुख नहीं, गुरु की आज्ञा वाले गुरुमुख, जो जो क्वालिटीज अभी बताई, अगर आप उन पे खरे उतरते हैं तो आपके जीवन पे नवग्रह का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
आपने बहुत अच्छा स्पष्ट किया महात्मा जी। गुरुमुखों, उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छी तरह जान चुके होंगे कि नवग्रह कहाँ प्रभाव डालते हैं, संसारिक मनुष्य या गुरुमुखों प्रेमियों में क्या अंतर है, ये सब जान चुके हैं। महात्मा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जय सच्चिदानंद।
जय सच्चिदानंद।